C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है रेडियू बाल पत्री का रंगोली रंगोली में आज सुनते हैं कारिक्रम कबीर वानी विद्याधन उत्यम बिना कहु चुपावे कौन विद्याधन उत्यम बिना कहु चुपावे कौन बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पान संत कबीर कहते हैं जैसे पंखे को हिलाए बिना उसकी हवा नहीं मिलती उसी प्रकार बिना परिश्रम किये विद्याधी प्राप्त नहीं की जा सकती हैसी बानी बोलिये मन का पाकोई मन का अभिमान त्याग कर ऐसी मधुरुबानी बोलनी चाहिए जिससे सुनने वाले को शीतलता मिले और स्वैम हमारा मन भी शान्त हो मधुर वचन ते जात मिटी उत्तम जन अभिमान तनिक सीत जल सो मिटे जैसे दूद उफान जिस प्रकार थोड़े से शीतल जल का छीटा देने से उबलते हुए दूद का उफान शान्त हो जाता है उसी प्रकार सज्जनों की मदुरुबानी से सब का क्रोध शान्त हो जाता है बोली एक अमोल है जो कोई बोले जानी एक अमोल है जो कोई बोले जानी ये तरा जो को लिके तब मुख बाहर आनी तब मुख बाहर आनी वचन बहुत मुल्यवान है हमें सूच समझ कर बोलना चाहिए हमें अपनी बात को रिदय की तराजू पर तोल कर ही मुख से बाहर लाना चाहिए भाव इस प्रकार है कोई बात कहने से पहले सोच विचार कर लेना चाहिए तरवर फल नहीं खात है सरवर पी अतना नीर परमारत के कारने संतन धरा सरीर जिस प्रकार व्रिक्ष अपने फल स्वयम नहीं खाता दूसरों के हित के लिए दे देता है जिस प्रकार तालाब भी अपना जल स्वयम नहीं पीता दूसरों के हित के लिए दे देता है उसी प्रकार सज्जनों का जन भी दूसरों की भलाई के लिए होता है बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंती को छाया नहीं फल लागे अति दूर संत कबीर कहते हैं खजूर की व्रिक्ष की तरह बड़ा होने से कोई लाब नहीं खजूर का व्रिक्ष बहुत उंचा होता है किन्तु न तो उसकी चाया किसी राही को मिलती है और नहीं उसका फल पाना सरल है भाव इस प्रकार है कि बड़ा वही है जो दूसरों के काम आए जो पहले कीजे जतन सो पीछे फलदाए आगी लगी खो दे कुआ कैसे आग बुझाए संत कबीर कहते हैं जो पहले से तैयारी करता है उसे ही सफलता मिलती है यदि आग लगने पर कुआ खो दें तो आग नहीं बुझाई जा सकती भाव इस प्रकार है कि सफलता पाने के लिए पहले से ही तैयारी करना जरूरी होता है गुरु गोविंदे दोनों खड़े काके लागे पाई बलिहारी गुरु आपुडे गोविंदे दियों बताए संत कबीर कहते हैं कि गुरु और ईश्वर दोनों में से पहले किसे प्रणाम करें गुरु का ही स्थान सर्वो परी है जिनोंने ईश्वर से मिलने का मार्ग बताया अर्थात गुरु का स्थान सबसे उचा है काल करे सो आज कर आज कर आज करे सो अब पल में परले होएगी बहुरी करेगा कब जिस काम को कल करना चाहते हो उसे आज ही कर लो और जिसे आज करना चाहते हो उसे अभी कर लो प्रलय कभी भी हो सकती है अर्थात भविश्य अनिश्चित है इसलिए अपने काम को समय पर ही कर लेना चाहिए दुख में सुमीरन सब करे सुख में करे ना कोई जो सुख में सुमीरन करे तो दुख का है कोई संत कबीर ने कहा है दुख में तु सभी इश्वर को याद करते हैं किन्तु सुख में उसे भूल जाते है यदि सुख में भी इश्वर का ध्यान करे तो दुख कभी नहीं हो सकता भाव इस प्रकार है सुख हो या दुख सदा इश्वर को याद रखना चाहिए कबीर वानी अभी आप सुन रहे थे C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत रेडियो बालपत्री का रंगोली के अंतरगत ये कारेक्रम कारेक्रम संचालन एवं निर्मान परामर्ष प्रभु दयाल खटर संपादक मंडल अजीत होरो रमेश रानी शर्म वंदना अरिमर्दन और दाव दयाल चतुर्वेदी गायन्स्वर, कुमार मुखरजी और प्रियमवदा, संगीत महेश प्रभाकर, धुन्यंकन दीपक पांडे, निर्मान सयोक, अक्षा सिदिकी तथा निर्मान एवं प्रस्तुती वंदना अरिमर्दन